अंतरिक शेत्र में काम करने वाली भारती कमपनी एक बार फिर से बड़ा कदम उठाने जा रही है जी हाँ, दरसलाज इस रोज शाम साथ बजे अपना आठवा रीजनल नैविगेशन सेटेलाइट लॉंच करने जा रही है और खास बात ये है कि इस रोज पहली बार प्राइवेट कमपनियों के मदद से बने अपने सेटेलाइट को अंतरिक्ष में भेजेगा इस सेटेलाइट का नाम IRNSS-1H है जिसको बनाने में 6 प्राइवेट कमपनियों के ग्रूप का 25 प्रतिशत योगदान रहा है वैसे आपको बता दें कि 1425 किलोवजन की IRNSS-1H अंतरिक्ष में मौजूद IRNSS-1A की जगह लेगा 2013 में लॉंच के गए IRNSS-1A की तीन एटोमिक घडियों ने काम करना बंद कर दिया था इसके चलते नए सेटेलाइट को लॉंच करने की ज़रूरत पड़ी है इन एटोमिक घडियों से ही सही लोकेशन की जानकारी मिलती है क्या होगा फायदा? इस लोकी माने तो इससे खराब मौसम, उची लहरो और अंतरास्ट्रिय समूद्रे सीमा के पास पहुँचने से पहले सतर्क होने का संदेश मिलेगा ये सेवा स्मार्टफोन पर एक सॉफ्ट्वेर एप्लिकेशन के द्वारा उपलब्ध होगी News Express की रिपोर्ट